Hello friends, welcome to my YouTube channel Crack Concept With Mayank. मैं मयंक आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप 2023-24 के सेशन में जो आपने रजिस्ट्रेशन संपन्न किया था, उस रजिस्ट्रेशन के रजिस्ट्रेशन नंबर को जब आप UP Scholarship के पोर्टल पर फ्रेश लॉगिन करते हैं और सेम पासवर्ड डालते हैं जो आपने रजिस्ट्रेशन के दौरान डाला था, तब भी आपका एरर आ जाता है। उसमें इनवैलिड पासवर्ड क्यों लिख के आता है, मैं आज की इस वीडियो में उसे बताऊंगा क्यों लिख के आता है और उसे आप कैसे सही कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर सर्च बार पे टाइप कर देना है UP Scholarship, फिर इसे सर्च कर देना है। फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। अब यहाँ पर आपको UP Scholarship के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जा सकते हैं और यहाँ से लॉगिन फ्रेश वाले ऑप्शन पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे क्लिक कर देता हूँ। अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और फ्रेश लॉगिन पे लॉन्ग प्रेस करना है। तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर प्री मैट्रिक से स्टूडेंट लॉगिन आप करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं और यहाँ पर इंटरमीडिएट स्टूडेंट लॉगिन का भी ऑप्शन है, तो आप जिस पे क्लिक करना चाहें आप कर सकते हैं। मैं प्री मैट्रिक स्टूडेंट वाले लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन संख्या फिल कर लेनी है। तो फ्रेंड्स, जो मैंने रजिस्ट्रेशन किया था, चलिए मैं आपको वो फॉर्म दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये मेरा रजिस्ट्रेशन संख्या है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 2023-24 का जो सेशन है इसी की ये स्लिप है, ठीक है। तो यहाँ से मैं रजिस्ट्रेशन संख्या को नोट करके वहाँ पे टाइप करूँगा और अपना जो पासवर्ड है वो मैं वहाँ पे टाइप करूँगा। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर डिटेल्स को फिल कर लिया है और यहाँ पर मैं सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरे सामने invalid password try again का ऑप्शन आ रहा है। तो इसे कैसे ठीक करेंगे, चलिए इस वीडियो में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल करना है। फिर अभी जो आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म नया अप्लाई करते हैं उसमें जो रजिस्ट्रेशन संख्या आएगी और जो आपके द्वारा निर्मित पासवर्ड होगा वो यहाँ पे दोबारा से फिल करना है। और मैं 100% श्योरिटी के साथ बोल सकता हूँ कि आपका ये जो पोर्टल है ये लॉगिन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं नई रजिस्ट्रेशन संख्या यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने नई रजिस्ट्रेशन संख्या को फिल कर लिया है। अब आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पर सारी डिटेल्स फिल कर ली है, तो मेरे सारे ऑप्शन ग्रीन से टिक हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको form step by step fill करना है तो उस वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आपके मोबाइल में शो हुआ एरर इनवैलिड पासवर्ड का ठीक हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और पसंद भी आई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मैं ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपके सामने प्रस्तुत होता हूं। सो चलिए मिलते हैं अब एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।